हेलो गाइस, आज हम लोग amerchantandhisdonkey की कहानी पढ़ेंगे। amerchantandhisdonkey, एक व्यापारी और उसका गधा। वन ब्यूटीफुल स्प्रिंग मॉर्निंग, एक सुंदर सुबह के दिन, a merchant loaded his donkey with bags of salt to go to market in order to sell the salt. एक व्यापारी नमक के भरे बस्ते को अपने गधे पर लादता है ताकि वो मार्केट में जाके, बाजार में जाके उसको बेच सके। The merchant and his donkey were walking along together. The merchant, व्यापारी और गधा एक साथ चलने लगे। They had not walked far when they reached a river on the way. वे ज़्यादा दूर तक चले नहीं थे कि उनके रास्ते में एक नदी आ गया। Unfortunately, the donkey slipped and fell into the river. दुर्भाग्य से जो डोंकी गधा था वो उस रिवर में फिसल के गिर जाता है। As it scrambled up to the bank of the river, it noticed that the bag of salt loaded on his back had become lighter. जब वो रिंग के बाहर निकला, यानी कि बैंक ऑफ द रिवर, जब वो रिंग के पानी के किनारे पहुंचा तो उसे पता चला, उसे ये पता चला कि उसके ऊपर जो कि नमक का जो बस्ता रखा गया था वो हल्का हो चुका है। There was nothing the merchant could do except return home, where he loaded his donkey with more bags of salt. अब जो व्यापारी था उसके पास अब कुछ और करने को नहीं था, इसलिए वो वापस घर गया और दोबारा अपने गधे पे नमक का बस्ता लाद दिया। As they reached the slippery river bank again, the donkey fell into the river, this time deliberately. जैसे ही वो लोग नदी के किनारे पहुंचे, जो गधा था वो फिसल गया, लेकिन इस बार वो जानबूझ के फिसला। Thus the salt was wasted again. इस तरह नमक एक और बार बर्बाद हो गया। By now the merchant knew the donkey's trick. तब तक व्यापारी गधे का चाल समझ गया था। He wanted to teach the animal a lesson. वो चाहता था कि इस जानवर को एक सबक सिखाएं। As he returned home the second time with the donkey, the merchant loaded bags of sponge on its back. जैसे ही वो घर पहुंचा, जैसे ही वो दूसरे बार घर पहुंचा अपने गधे के साथ, तो इस बार जो व्यापारी था वो अपने गधे के ऊपर स्पंज का बैग रखा। स्पंज यानी कि एक ऐसा पदार्थ जो पानी को सोख लेता है।
The duo set out on their trip to the market a third time. जो दोनों थे, दोनों एक और बार, तीसरी बार दोबारा अपने यात्रा चले मार्केट की तरफ, बाजार की तरफ। On reaching the river, the donkey very cleverly fell into the water again. But now instead of load becoming lighter, it became heavier. जैसे ही वो दोनों नदी के किनारे पहुँचे, नदी में जैसे ही पैर रखें, जो गधा था वो इस बार चालाकी से दोबारा पानी में फिसल के गिर गया। But now instead of the load become becoming lighter, it became heavier. लेकिन इस बार वो जो लोड यानी कि जो उसके पीठ पे लदा हुआ था वो हल्का होने के बजाय वो और भी भारी हो गया था, क्योंकि उस पर स्पंज था। स्पंज जो पानी को सोख लेता है, पानी को सोख लिया तो वो और भारी हो गया। The merchant laughed at the dog donkey and said, You foolish donkey, your trick has been discovered. You should not should know that you cannot fool anyone too many times. जो व्यापारी था वो गधे पे हंसने लगता है और बोलता है, तुम मूर्ख गधे, तुम्हारा चाल पहले ही डिस्कवर यानी कि खोज लिया गया है, पता लग गया है, और तुम तुम्हें ये जानना चाहिए कि तुम किसी भी आदमी को, किसी भी इंसान को कई बार गधा नहीं बना सकते, उल्लू नहीं बना सकते। आज की कहानी यही थी। होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।